कोविड नाइटीन की शिकार हुई एक और सितारा क्या है पूरी स्टॉरी बताते हैं इस वीडियो में हेलो दिस इस लीसा गंगवानी और इस वक्त की सबसे बड़ी खबर ये आ रही है कि वो स्टार ये रिष्टा क्या कहलाता है में जो फीचर करती थी उन्होंने अपनी जा क्या कहलाता है में नजर आती थी वो लर रही थी वेंटीलेटर पर थी उनकी हालत क्रिटिकल थी ऑक्सिजन लेवल्स काफी जादा ड्रॉप हो गय थे जब उनको फीवर था और ऑक्सिजन लेवल ड्रॉप हो गया था 71 पर दब उनकी मम्मी को पता चला था और वो भागती ह कोई गुरगां उसे इनके पास पहुँची थी और इनको हॉस्पिटल में एडमिट करवाया था डेली के ही लेकिन इनकी हालत सुधारने का नाम नहीं ले रही थी वेंटिलेटर पर भी ऑक्सिजन 84 तक ही पहुच पा रही थी और कुछ भी हालत में सुधार नहीं था ऐसे म उनकी ममी ने सब को बताया था कि वो किस तरह से टेंस्ड है उनकी बेटी की हालत को लेकर यहाँ पर उन्होंने ये खुलासा भी किया था कि किस तरीके से उनकी बेटी के पती यानि कि उनके दामाद उनकी बेटी का साथ छोड़कर चले गए है गगन पर ये बड़ा आरोप लगाने के बाद गगन खुद सामने आये थे और उन्हों ने कहा था कि उन्हों ने अपनी वाइफ का साथ नहीं छोड़ा है उनकी मम्मी को शुरू से इन दोनों की रिष्टे से तकलीफ थी जिसके चलते वो इतना बड़ा इलजाम लगा रही है उन पर अब इस बात कर क्या स चार जी ने शेर की अपनी कॉंडलेंस उन्हों ने बोला है कि जब उनके पास कोई भी नहीं रहता था बात करने को तब दिव्या उनका साथ देती थी ऐसे में देवली ने बहुत दुखी है कि उनकी इतनी अच्छी दोस्त उनको छोड़ कर चली गई लेकिन वो बिलीव कर कौन कब अपनी जिन्दगी खोदे पता नहीं चल रहा है और यह पैंडमिक थमने का नाम भी नहीं ले रहा है ऐसे में आप क्या कहना चाहेंगे दिव्या जी के बारे में लिखकर बता सकते हमें कॉमेंट सेक्शन में साते हमाँ चानल देखते रहे क्योंकि ऐसी खबरे एक